हेलो एवरीवन, आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं RESPIRATORY SYSTEM। RESPIRATORY SYSTEM का पार्ट वन है ये, और उसमें हम सबसे पहले देख लेते हैं कि RESPIRATORY SYSTEM का मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है हमारा लंग्स। तो लंग्स का जो डायग्राम है वो इसमें दिया हुआ है, मैं उसको एक्सप्लेन करती हूँ। देखिए, इसमें सबसे पहले जो पास दी हुई है या पाइप दी है वो है ट्रैकिया। ये मेन ब्रांच होती है। यही जो मेन ब्रांच है जाके इस राइट मेन स्टेम ब्रोंकस में टूटेगी और लेफ्ट मेन स्टेम ब्रोंकस में टूटेगी। मतलब ट्रैकिया का दो पार्ट होते हैं, दो ब्रोंकस, एक राइट में होता है और एक होता है लेफ्ट में, ठीक है। और यही जो ब्रोंक ब्रोंकस है आगे जाके डिवाइड होंगे आपके ब्रोंक्योल्स में, फर्दर डिवाइड होंगे ब्रोंक्योल्स में, और जो सबसे लास्ट वाला जो स्टेम है ना उसको बोलेंगे आप ब्रोंकाई। एक बार फिर से मैं बता देती हूँ। सबसे पहले मेन ब्रांच जो है वो है ट्रैकिया, उसके बाद आए दो राइट और लेफ्ट ब्रोंकस, ब्रोंकस के बाद आया ब्रोंक्योल और ब्रोंक्योल के बाद आई ब्रोंकाई। अब जो लंग्स है वो दो लोब्स में बटा होता है, एक है राइट लोब और दूसरा है लेफ्ट लोब। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारे जितने भी वेस्टिजियल ऑर्गन हैं वो हमेशा एक थिन मेम्ब्रेन से कवर्ड होते हैं। तो थिन मेम्ब्रेन जो होती है वो शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है और उसके अंदर एक फ्लूइड भरा होता है। ऐसे ही लंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक पतली झिल्ली होती है जिसको कहते हैं प्लूरा, और इस प्लूरा के अंदर जो फ्लूइड भरा होगा उसको कहेंगे प्लूरल फ्लूइड। क्या कहेंगे उसको? तो प्लूरल फ्लूइड। अब जो लंग्स में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो होता है हमारा डायाफ्राम। ये डायाफ्राम का काम क्या है? ये डायाफ्राम का काम है प्रेशर डिफरेंस मेंटेन करना। अगर आपको इनहेल मतलब सांस अंदर लेना है या बाहर आ, मतलब एक्सहेल करना है, उस केस में आपके लंग्स और एटमॉस्फेयर वातावरण के बीच में दाब का अंतर होना चाहिए, दाब अंतर होना चाहिए या प्रेशर का डिफरेंस होना चाहिए। उस प्रेशर डिफरेंस को मेंटेन करने का काम होता है डायाफ्राम। जैसे कि आपको हिकअप्स आते हैं या हिचकी आती है तो आप देखते हैं कि डायफ्राम जो है उसका मूवमेंट बहुत फास्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो है डायाफ्राम है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि ये प्रेशर डिफरेंस मेंटेन करने का काम करता है। और डायाफ्राम जो है जो प्रेशर डिफरेंस मेंटेन करेगा वो रहेगा one two three M M of H G, ठीक है, one two three M M of H G इतना ये प्रेशर डिफरेंस मेंटेन करेगा बिटवीन इन्वायरमेंट, जैसे कि वातावरण और आपके लंग्स, ठीक है, उसके बीच में। अब देखिएगा, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि जो लंग्स है वो दो लोब्स में बटे होते हैं, राइट लोब और लेफ़्ट लोब। लेफ़्ट लोब जो है ना, उसमें हार्ट जो है वो हार्ट के लिए स्पेस दिया होता है, दो लोब्स बने होते हैं जिसमें हार्ट सिचुएटेड होता है या प्रेजेंट होता है। इसीलिए जो राइट लंग है हमारा वो कंपैरेटिवली बड़ा होगा as compare to left lung. अब Respiration क्या होता है ये देख लेते हैं। Respiration और breathing, श्वसन और जो breathing है वो दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट है। Respiration का मतलब होता है कैसी आपकी कोशिकाएं आ, आ, में गैसेस एक्सचेंज होगा वातावरण से, या आ, अगर आप breathing देखते हैं तो वातावरण से गैस का एक्सचेंज होना उसको कहते हैं breathing. Respiration मतलब आपके कोशिकाएं या अपने आपके सेल से रिलेटेड है कि आपके सेल्स में कैसे गैसेस का एक्सचेंज होगा। तो Respiration दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं एरोबिक। एरोबिक मतलब होता है कि जो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में हो, जो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में होगा ना उसको कहेंगे एरोबिक Respiration. इस पे क्या बनेगा तो carbon dioxide and water, carbohydrates टूटते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में। और वैसे ही अगर मान लीजिए ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है तो उस केस में क्या होगा, एनारोबिक Respiration. इसमें क्या होगा, ग्लूकोज जो है वो किस में टूटेगा, लैक्टिक एसिड में। दोनों ही केसेस में क्या होगा, दोनों ही केसेस में आपकी एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होगी। और जो एनारोबिक Respiration है मतलब ऐसा Respiration है, ऐसा श्वसन जो कि ऑक्सीजन की उपलब्धता जिसमें नहीं है, वो प्लांट में भी मिलेगी आपको और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में भी। अब देख लेते हैं कि कैसे एयर का मूवमेंट या Respiration जो श्वसन है वो कैसे, उसका पाथवे क्या है। तो उसका पाथ देखने के लिए हम देखते हैं, पहले पहले देखिए नोज़ से एंटर करेगी माउथ में, फिर उसके बाद नेज़ल पैसेज के होते हुए एक पाइप आएगा फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद एक पाइप आएगा लैरिंग्स, उसके बाद आता है ट्रैकिया। ट्रैकिया को ही हम विंड पाइप कहते हैं, ठीक है। हमारी जो थ्रोट है उसमें दो टाइप के पाइप्स होते हैं, एक होता है ट्रैकिया और दूसरा होता है फूड पाइप। ट्रैकिया को ही विंड पाइप कहते हैं। यही आ, काम करता है आपका जो भी आप ब्रीद कर रहे हैं, breathing के बाद जो ऑक्सीजन या वेरियस गैसेस जो एंटर करेगी आपके लंग्स में, ट्रैकिया के थ्रू करेगी। और इस इन दोनों जो फूड पाइप और जो ट्रैकिया है उन दोनों को अलग करने का काम करता है एपिग्लॉटिस। एपिग्लॉटिस नथिंग बट एक कैप कह सकते हैं आप या एक डोर कह सकते हैं जो फूड पाइप और विंड पाइप जो है दोनों के बीच में टॉगल करते रहता है। जैसे कि आप स्वॉलो करेंगे, स्वॉलो करते वक्त आपका जो फूड पाइप है वो एक्टिवेट हो जाएगा और जब आप स्वॉलो नहीं कर रहे हैं तब आपका विंड पाइप हमेशा एक्टिवेटेड रहेगा। इसलिए जब भी आप खाना खाते हैं, आप जैसे ही खाना अंदर करते हैं, गिटकते हैं, तो आपका जो है आप उस समय ब्रीद नहीं कर रहे होते हैं। अगर आप कभी ऐसे एक्सपीरियंस करें तो देखिएगा। तो हमने देखा फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रैकिया के बाद कहाँ जाएगा तो ब्रोंकाई, मैंने बताया था ट्रैकिया ब्रोंकाई में टूटेगी, ब्रोंकाई अदर ब्रांच में टूटेगी, उसको कहेंगे ब्रोंक्योल। ब्रोंक्योल के बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है एल्वियोलाई। एल्वियोलाई ये तो यहीं पर मेन जो है गैसेस का एक्सचेंज होता है, ठीक है। अब थोड़ा थ्योरी देख लेते हैं कि लंग्स क्या है। तो लंग्स एक स्पॉन्जी पेयर है, दो होते हैं इसलिए पेयर, और स्पॉन्जी पेयर है और एयर फिल्ड ऑर्गन्स है। Either side of the chest में पाए जाते हैं थोरेसिक कैविटी में। जैसे मैंने कल बताया था कि थोरेसिक कैविटी में ही कहाँ मिलेगा हमारा हार्ट, तो मैंने बताया कि लेफ्ट लोब छोटा होता है क्योंकि इसमें हार्ट की प्लेसमेंट होती है। तो यही थोरेसिक कैविटी में क्या मिलेंगे आपका, लंग्स मिलेंगे। अब देखिए ट्रैकिया मैंने बताया था विंड पाइप होती है जो क्या करेगी, जो एयर हम इनहेल कर रहे हैं, अंदर ले रहे हैं, वो लंग्स में जाएगी। कैसे जाएगी, ट्यूबुलर ब्रांचेस के थ्रू। पहले ही मैंने बताई थी ब्रोंकाई, ठीक है, फिर स्मॉल ब्रांच आएगी वो उसको बोलेंगे ब्रोंक्योल। फाइनली वो माइक्रोस्कोपिक हो जाएगी और फिर वो किस में जाएगी तो एल्वियोलाई। सबसे स्मॉलेस्ट पोर्शन हो गया आपका एल्वियोलाई। सबसे स्मॉलेस्ट पोर्शन क्या हो गया तो आपका एल्वियोलाई। अब इस एल्वियोलाई में जैसे मैंने आपको बताया था ऑक्सीजन एयर से आएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है, सेल्स में, और कार्बन डाइऑक्साइड एक वेस्ट प्रोडक्ट की तरह आफ्टर मेटाबॉलिज्म क्या होगा, ब्लड में ट्रैवल होगा और ट्रैवल होके वापस कहाँ आएगा तो एल्वियोलाई में। अब जैसे ही आप एक्सहेल करेंगे तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर आ जाएगा। ये बहुत फास्ट प्रोसेस है, माइक्रो सेकेंड्स में ये हो जाता है। आप जैसे ब्रीथ करेंगे तो आपको समझ आएगा। अगर आप ब्रीथ कर रहे हैं, ऑक्सीजन आपकी सेल्स ले रही है एल्वियोलाई से, और जैसे ही आप एक्सहेल करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आएगा, मतलब एल्वियोलाई ने वेस्ट, वेस्ट जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ब्लड से लेकर के कहाँ दे दिया, आपके इन्वायरमेंट में।
अब एल्वियोलाई क्या होता है ये देख लेते हैं। तो एल्वियोलाई है एक थिन लेयर ऑफ सेल्स, एक थिन लेयर ऑफ सेल्स है जिसको इंटरस्टिटियम कहते हैं, जिसमें ब्लड वेसल्स होते हैं छोटी-छोटी और सेल्स होते हैं जो सपोर्ट करते हैं एल्वियोलाई को गैसियस एक्सचेंज करने में। जैसे मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था कि लंग्स है वो एक थिन टिश्यू के लेयर से या एक थिन मेम्ब्रेन से कवर होता है जिसको कहते हैं प्लूरा। और ऐसे ही टाइप की एक थिन लेयर जो टिश्यू की है वो चेस्ट कैविटी में भी पाई जाती है जिसको मैंने बताया कि प्लूरा कहते हैं, ठीक है। इसी में लिक्विड भरा होता है जो कि लुब्रिकेंट का काम करता है और स्मूथली जो है वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो सके आपके लंग्स, इसके लिए ये मदद करता है और as well as shock absorber का भी काम करता है। तो गाइस आज का लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है और ये पार्ट वन था RESPIRATORY SYSTEM का। अ, तीन और पार्ट्स में बनाऊंगी, जिसमें एक में मैं डिसीजेस बताऊंगी रिलेटेड टू लंग्स, उसके बाद मैं बताऊंगी कि जो, अ, कोविड नाइन्टीन है या आप सार्स कोव टू उस वायरस को कहते हैं, तो इस डिसीज़ का लंग्स पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, इसका टेस्ट कैसे होता है, अ, पूरे जो, अ, करंट जो भी इसके बारे में बात चल रही है वो सब मैं कवर करूँगी और पूरी तरीके से आपका ये टॉपिक रेडी हो जाएगा।